तेरे देश को खत्म करने के लिए मुझे किसी हथियार की जरूरत नहीं है। तुम्हारे भगवान की तरह मैं भी अदृश्य हूं।
हेलो, क्या मेरी बात विनीत विशाल जी से हो रही है?
जी हाँ, विनीत विशाल बोल रहा हूँ।
कैसे हैं सर?
फर्स्ट क्लास, बढ़िया।
सर छोटू बाबू bhojpuriya tanatan मुंबई से बोल रहा हूँ।
अच्छा, जी जी जी।
सर क्षमा चाहता हूँ, मैं अपने दर्शकों के लिए आपकी आवाज़ को रिकॉर्ड करना चाहता हूँ, क्या आप इसकी इजाज़त देते हैं?
हाँ हाँ बिल्कुल, करते हैं रिकॉर्ड।
सर यूं कहा जाए तो आज आधे हिंदुस्तान आपसे नफरत कर रहा है।
ऐसा क्या कर दिया भाई मैंने?
अब ये तो आप ही इस चीज़ का खुलासा करेंगे।
<laughs> हाँ, कहीं आपका इशारा अब मेरी आई हुई फिल्म संघर्ष टू की तरफ तो नहीं है?
जी, आज दूसरे हफ्ते में धमाकेदार प्रवेश किया है।
जी जी जी।
जी,
हाँ,
कुछ बताना चाहेंगे इस बारे में?
अभी हाँ हाँ, ये सब हमारे दर्शकों का प्यार है और जिसकी वजह से हम लोग बहुत सफलतापूर्वक दूसरा हफ्ता भी शुरू कर पाए और उम्मीद करते हैं अभी कुछ और हफ्तों तक संबंध ऑडियंस से बना रहे हैं हम लोगों का।
जी बिल्कुल सर, आज यूं कहे तो मल्टीप्लेक्स वाले सामने से ऑफर करें कि मुझे संघर्ष को रिलीज करने का मौका दिया जाए और बिहार में तमाम मल्टीप्लेक्स में आज रिलीज हुआ है फिल्म।
जी जी हाँ, ये कल ही ये घोषणा हुई कि अब हम बिहार के मल्टीप्लेक्सेस में फिल्में हमारी लगी हुई है और कुछ सिनेमा हॉल मेरे ख्याल से सत्रह अठारह नहीं बाईस के आसपास सिनेमा हॉल बढ़ा है आज के दूसरे हफ्ते में।
जी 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 जी।
तो ये प्यार ही कहेंगे और उपलब्धि भी कहेंगे अपने इंडस्ट्री के लिए भी। जी
काफी लगता है मुंबई से बाहर है, आपकी ठंड काफी लग रही है आपको।
हाँ, मुंबई से बाहर हूँ मैं, इस समय गांव में हूँ, बिहार के ही फिल्म के सिलसिले में हूँ ताकि दर्शकों से रूबरू हो सकूं। तो यहाँ बिहार में मैं पूर्वी चंपारण जिले से अरेराज का रहने वाला हूँ।
बिहार में क्या अरेराज गांव है आपका?
अरेराज से दस किलोमीटर दूर दामोदरपुर गांव है मेरा। हाँ
अरेराज एक खास मकसद है मेरा, मैं इंटरव्यू के बाद इस बारे में बात करूंगा। सर डायलॉग हो जाए उसके बाद आगे की कार्रवाई शुरू करते हैं।
जी
जो आपने दूसरे ट्रेलर में एक दमदार डायलॉग हुआ था आपका।
हाँ, दूसरे वाले में। हाँ, है हिंदुस्तानी, तुझे मारने के लिए मुझे किसी हथियार की जरूरत नहीं है। मैं जब चाहूं मसल कर रख दूंगा तेरे हिंदुस्तान को।
ये काफी सारे इंडस्ट्री में विलेन आए, आपकी एक अलग छाप बनी है, कम समय में इतना बड़ा मुकाम आपने हासिल कर लिया है, कुछ बताना चाहेंगे इस बारे में?
आ, कम समय नहीं कहेंगे क्योंकि कम समय सफलता पाने के लिए पीछे बहुत लंबी मेहनत करनी भी पड़ी है। और पहली फ़िल्म आई थी दबंग सरकार।
जी, ये लगभग पाँच साल पहले की
हाँ वो पहली फ़िल्म थी हमारी।
जी।
तो उसके उसके और उसके और संघर्ष के बीच में मैंने कम से कम चालीस फ़िल्में करी ऑलमोस्ट।
पिछले पाँच साल में।
हाँ।
क्या बात है सर।
तो बीच में बहुत सारी फ़िल्में करी, लेकिन फिर एक संघर्ष के आने से फिर से एक उछाल आया कैरियर में, खूबसूरत वाला।
जी। जी। यूँ कहा जाए तो संघर्ष टू आपको मिली कैसे?
हाँ, प्रोडक्शन से फोन आया कि संघर्ष टू के लिए आ, आप फाइनल हो रहे हैं, क्या आपका पासपोर्ट है? हम जी सर मेरे पास है। तो ठीक है, इस महीने की डेट आप रखिएगा, हम लोग चल रहे हैं बैंकॉक। तो ये आ, कास्टिंग मुझे लगता है कि पराग सर के साथ मैंने एक फिल्म किया था फसल, आ, जिसमें दिनेश लाल यादव जी इसमें हीरो हैं। हाँ, तो वहाँ उनके साथ पहली बार मैंने काम किया, तो शायद मुझे लगता है काम पसंद आया होगा और पुराने कामों के आधार पे ही ये संघर्ष में मेरी कास्टिंग हुई होगी।
सर यूँ कहा जाए छोटा मुंह बड़ी बात, उधर गदर टू में जो कमाल किया है वो भाई साहब ने पाकिस्तानी होने का, वही आपने सेम टू सेम अप्रॉक्स कमाल किया है संघर्ष टू में।
हाँ, ये आप सभी का प्यार है और दर्शकों का। जी।
सर फिल्म के बारे में बताना चाहेंगे कि क्या शूटिंग कैसे हुआ, एक दूसरे का टकराव आप लोगों ने जो सिनेमा में किया और कैसे हुआ?
आपकी आवाज बहुत कम आ रही है।
सर मेरी, हाँ मैं बोलना चाह, बता, मैं पूछना चाह रहा हूँ कि आप दोनों की शूटिंग के दौरान कुछ ऐसा किस्सा है जो बताना चाहेंगे आप?
आ, हमारे और खेसारी भाई के बीच में।
जी जी जी।
हाँ, वाकया तो बहुत सारे हैं। हम लोग शूट जब बैंकॉक में कर रहे थे साथ में, एक समय ऐसा आया जब हम लोग वो जेट स्की वाला सीन जो देख रहे होंगे, तो उसमें हम लोग समंदर में शूट कर रहे थे एकदम आखिरी के समय में, जिस समय समंदर में शाम के टाइम वेव्स बढ़ जाते हैं और समय नहीं था और पूरा करना भी था उसी दिन हम लोग को पटाया में, तो हम लोग उस लहरों के बीच में शूट कर रहे थे और उसमें जेट स्की चलाना था इन्हें खेसारी भाई को, इसमें वो गन वन भी चलाते हैं, लेकिन इन्हो, इन्होंने इससे पहले कभी चलाया नहीं था।
जी। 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 जी।
दो मिनट की ट्रेनिंग उन्होंने ट्रेनर से ली और फिर उसके बाद उन्होंने सीन झमाझम किया। उस वक्त ऐसा मैं अपने कैरेक्टर से बाहर आ गया था, मैं इनमें खो गया था, इनका वो जज्बा देख के मैं अपना कैरेक्टर भूल गया था। फिर अचानक मुझे याद आया, यार मैं विलन हूँ, टाइट हो जाओ।
जी। जी। नहीं, लेकिन भले ही निगेटिव आपने किरदार के, लेकिन दर्शकों का भरपूर प्यार मिल रहा है। पिछले हफ्ते पटना में थे, वहां पे भी आपका प्रेस कॉन्फ्रेंस और लोगों का बहुत प्यार मिला। इस प्यार पाके आप कितना उत्साहित हैं?
ये तो अच्छी बात है और ये समझिए कि ऊर्जा से पूरा भर दिया है और एक जिम्मेदारी भी बढ़ गई कि अब हम अब इससे ऊपर का सिनेमा बनाएं।
जी।
संघर्ष थ्री को लेकर भी चर्चाएं बाजार में गर्म हो चुकी है।
हाँ तो हम्म।
जी, ये आप दोनों का खेसारी जी के साथ कैसा कॉम्बिनेशन था? जब आप खेसारी जी से मिले इस फिल्म में, उनका क्या कहना था, कैसा कॉम्बिनेशन था, कैसे आदमी है खेसारी जी?
हाँ, खेसारी भाई के साथ मैं ये तीसरी फिल्म मैंने किया था। पहला दबंग सरकार, दूसरा भाग खेसारी भाग और तीसरा संघर्ष टू।
जी। जी।
तो हम लोग की बॉन्डिंग पहले सिनेमा से ही बहुत अच्छी है और अक्सर हम लोग जब भी मिलते हैं तो बॉडी की बात होती है, क्योंकि एक समय में मैंने भी बनाया था बढ़िया, तो हम दोनों लोग बॉडी की या तो बात करेंगे या तो फिर एक्टिंग वैक्टिंग की बात करेंगे।
जी।
तो ज्यादातर हम लोग की बातें जो होती है क्रिएटिव ही होती हैं।
जी। खेसारी जी कैसे इंसान लगे आपको इंडस्ट्री में? उनके लिए निगेटिव बातें कुछ ज़्यादा होती है।
अब नजरिया है सबका अपना अपना, जो जिस नजर से देखेगा दुनिया वैसे ही नजर आएगी।
जी।
बाकी मेरा नजरिया उनके प्रति बहुत सकारात्मक है और उनसे भी समझिए कि एक प्रेरणा ही मिलती है।
जी।
हम जो नए हम इंडस्ट्री में आए हैं उन्हें, उनके मेहनत को देख के, उनके ग्रोथ को देखकर जो कहाँ से कहाँ तक पहुंचे, तो एक प्रेरणा ही है हम नए नए के लिए।
जी। जी। खेसारी जी कल इंस्टाग्राम पे लाइव आए थे, आज भी इंस्टाग्राम पे लाइव आए थे, आपने देखा होगा, खास चर्चा किया है, आपके नाम का जिक्र किया है उन्होंने लाइव में।
अरे वाह, ये ये आ, मेरे लिए बहुत ही गौरव की बात है।
तमाम कलाकारों का भी नाम लिया, उसमें आपका भी नाम एक जगह काफी लिया कि इस फिल्म में मेरे भाई मेरे खलनायक हैं विनीत विशाल, उन्होंने जबरदस्त काम किया है।
हाँ, ये उनका प्यार है।
और आगे की क्या-क्या फिल्में रिलीज पर है सर?
जी हाँ, आगे की हमारी फिल्में हैं, अक्षरा आने वाली है जिसमें अक्षरा जी हैं, और फसल दिनेश लाल यादव जी के साथ, और लॉटरी आने वाली है हमारी फिल्म अभी, जिसे धीरू यादव जी ने डायरेक्ट किया है।
जी। जी। हम्म।
अभी हम लोग दुबई में शूट करके आए हैं, इसमें माही श्रीवास्तव हीरोइन है।
जी।
तो ये सब आगे की फिल्में हैं, अभी है तमाम फिल्में हैं आगे।
हम्म। यूं कहें कि विनीत विशाल जी 2024 में धमाका ही धमाका करने वाले हैं।
ये सब मुख्य आ, धमाका मतलब ये है कि कंटिन्यू काम पब्लिक के बीच में आ, आता रहे और मैं भी कंटिन्यू बिजी रहूं, बस यही दुआ करता हूं ईश्वर से।
पहले के फिल्मों में क्या होता था सर कि हीरो यंग विलेन बूढ़ा दिखाते थे, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आपके आने के बाद एक एंटी हीरो के रूप में आप उभरे हैं और सामने सामने बराबर उम्र के हीरो के साथ आपकी फाइट, आपके सारे सीन्स होते हैं।
अब ऐसा तो अभी महसूस नहीं होता है, लेकिन ये है कि जो रोल मिल रहे हैं वो उम्दा मिल रहे हैं और अपनी कोशिश है कि उसको आ, आ, उसके साथ सही न्याय किया जाए, बस यही रहा।
जी जी। चलिए, जो भोजपुरी दर्शक आपको इतना प्यार दे रहे हैं, दूसरे हफ्ते में बम्पर चल रही है, उनसे क्या कहना चाहेंगे आप?
हाँ, कहेंगे कि आ, आप लोग का ये आशीर्वाद ही है कि हम लोग दूसरे हफ्ते में प्रवेश कर गया सफलतापूर्वक, और ज्यादा भीड़ और ज्यादा सिनेमा हॉल के साथ।
जी।
तो ये ये सब आप लोग का आशीर्वाद प्यार ही है। तो ये आशीर्वाद प्यार सदा बनाए रखें और अभी आगे हमें संघर्ष को और बड़े मुकाम पर देखना है। जैसे आज हमें मल्टीप्लेक्स मिल गया है तो हम और पूरे पैन इंडिया में इस फिल्म को और फैला सके, ये बस ये दुआ करते हैं आप लोगों से।
फिल्म के जो प्रोड्यूसर है रत्नाकर जी, उन्होंने दिल खोल के पैसा खर्चा किया, दिल खोल के प्रमोशन किया, दिल खोल के कलाकारों का भी जो जिसने कहा उन्होंने सपोर्ट किया, उनके बारे में क्या कहेंगे?
वाह। उन, उनके लिए जितना कहा जाए बहुत कम होगा, क्योंकि बिना उनके साहस का ये कर पाना बड़ा मुश्किल था।
हम्म। जी।
और उन, उन बैक सपोर्ट बहुत जरूरी है ऐसे बड़े-बड़े काम करने का, तो वो एकदम आगे आगे खड़े रहते थे, पैसे की चिंता नहीं, बस शॉट चाहिए तो चाहिए, इस तरह की कहानी हमारी होनी चाहिए। इन सब पर क्रिएशन में भी बहुत बाकायदा ध्यान देते थे और उन्होंने दिल खोल के इस फिल्म में सहयोग किया है और बनाया है इसको।
एक और उम्दा कलाकार है इस फिल्म में जिसको प्रमोशन से दूर रखा गया है, आप समझ सकते हैं मैं किसकी बात कर रहा हूँ।
हाँ, एक इसमें तो बहुत हैं।
मैं बात कर रहा हूँ खेसारी जी की बेटी कृति की।
अच्छा।
जी, उन्होंने काफी अच्छा काम किया, उनकी दूसरी फिल्म है लेकिन प्रमोशन में नहीं थे, उनके बारे में क्या कहेंगे?
हाँ।
कुछ सीन्स हैं आपका उनके साथ फिल्म में?
नहीं नहीं यार, कृति के साथ मेरा कोई सीन नहीं है, मेरे मर जाने के बाद उसकी एंट्री होती है।
अच्छा जी।
हाँ, लेकिन हम लोग बैंकॉक में थे साथ में, आ, फैम, फैमिली गई थी पूरी इनकी, तो कृति थी, तो कृति बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की है, बहुत ही गंभीर, बहुत समझदार, मतलब इतने कम एज में परिपक्वता बहुत काबिल तारीफ है।
जी जी। एक और फिल्म आपके साथ रिलीज हुई थी हर हर गंगे, यूं कहा जाए तो वो फिल्म आधे मोहे गिर गई है, कुछ कहना चाहेंगे हर हर गंगे के बारे में?
हाँ। हम्म। नहीं, नहीं, अभी एक्चुअली हम लोग संघर्ष पे ही हम, हम फोकस किए हुए हैं, तो अभी ऐसा कोई न्यूज, न्यूज आया नहीं है हर गंगे भाई, जबकि वो भी लगी हुई है, चल रही है, अच्छी चल रही है।
जी जी। काफी जी, काफी जगह काफी लेट रिलीज हुआ है, ना कोई प्रचार ना प्रसार, कहीं संघर्ष के आगे वो फिल्म पिट तो नहीं गई?
कुछ दर्शकों से पता है। अब ये तो आप समीक्षक ही बताएंगे, आप रिपोर्टर्स ही बताएंगे क्या पोजीशन है।
चलिए विनीत जी, मैं एक दो दिन में जाने वाला हूँ खुद सिनेमा हॉल में, अगर मौका मिले तो हम लोग जरूर वहाँ से वीडियो कॉल दर्शकों से रूबरू कराऊंगा मैं आपको।
जी। बिल्कुल बिल्कुल, मैं इंतजार करूंगा मुझे दर्शकों से रूबरू होने के लिए।
चलिए, अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद sir.
Ji, thank you, thank you so much, bye.
Bye.